हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक इन डेली कुरंट फियर्ज ऑफ हिमाचर प्रदेश तो आज हम डिसक्स करेंगे 19th of June 2020 के कुरंट फियर्ज और इस सेशन के के और इस सेशन के पीडिएफ प्राप्त कर सकते हैं तो स्टार्ट करते हैं हमारी आज की दिसकेशन me no first ही हिम कोष्ट तो हिम कोकसट ने आॉलाइन प्रतियोगिता अयुज्ट की थी और ओड़ाइन फोटोग्राफी प्रतियोगिता आयुज्ट की थी International Biodiversity Day पे अंतराश्टिय जैव विवित्ता दिवस पे और उस ओनलाइन फोटोग्राफी प्रतियोगिता की जो विजेता है उनके नाम गोशित कर दी गए है और गर बात की जाए इस ओनलाइन फोटोग्राफी प्रतियोगिता की तो इसमें चार विशेओं पर प्रतियोगिता की गई थी जिसमें तितलिया, वरिक्ष, पक्षी और प्राक्रितिक द्रिश्य ये चार विशे थे जिन पे ये प्रतियोगिता आयोज की गई थी और इस प्रतियोगिता को तीन वर्गों में विभाजत किया गया था पहला वर्ग जो चात्र चट्वीं से आट्वीं तक के चात्र हैं उनका वर्ग था दूसरा नवीं से दस्वीं तक के चात्रों का वर्ग तीसरा ग्यार्वीं से वार्वीं तक के चात्रों का वर्ग इनके लिए ये ओनलाइन फोटोग्राफी प्रत्योगिता आयुजद की वहीं बात कीजाएं दूसरे वर्ग जो कि नववें से दसवी ककशा का उस वर्ग पहला स्थान प्राप्त किया है PAV स्थान प्राप्थ्य स्थान प्राप्थ किया है और वहीं बात ही जाये इस प्रतियोगीता के प्रसकारों की तो जिन जिन छात्रों प्रतम स्थान प्राप्त किया है उन्हें 25 रुपए दिये जाएंगे जो उपपीजेता है जिन्होंने दूसरा स्थान प्राप्त किया है उन्हें 2,000 रुपए दिये जाएंगे और जिन्होंने त्रीतिय स्थान प्राप्त किया है उन्हें 1500 रुपए पुरुसकार दिया जाए कहा अगर बात की जाए हिम कोस्त की जिसे हम हिमाचल पर देश काउंसिल फॉर साइस टेकनोलोजी एंड-ट कहते हैं या फिर इंद्स पर देश विज्ञान प्रोद्योंग की और प्रयावर्ण परिश्जद कहते हैं यह हिमाचल प्रतेश की गवर्मेंट की एक नोडल एजनसी है जिसका काम है साइस एंड टेकनोलोजी को प्रमोट करना साथ ही में जो एनवारमेंट अवेरनेस है स्टेट में उसको क्रियेट करना उसको भी प्रमोट करना अगर बात की जाए इसके स्थापना की तो 3 जनबरी 1986 को इसकी स्थापना की गई ती और इसके चेर्मेन है जो हमारे मुख्यमंतरी है वही इसके चेर्मेन है अगर इसके अबजेक्टिब्स की बात की जाए हिमकोष्ट के अबजेक्टिब्स की बात की जाए तो सबसे पहला है इनका काम है एडवाइज करना सला देना स्टेट गवर्में से related issues हैं interventions हैं उनके regarding सरकार को advice देना साथी में जो भी appropriate technologies हैं रज्जे के लिए उनको develop करना demonstrate करना उनको transfer करना साथी में जो भी national और international scientific institutions हैं organizations हैं उनकी जो development हैं उनको state के साथ exchange करना और एक pool create करना और ये जो भी inventions हैं उनको state के साथ exchange करना साथी में जो भी हमारी scientific और technological innovations हैं उनको promote करना popularize करना और disseminate करना साथी में जो भी हमारी science and technology की facilities हैं state में उनको strengthen करना उनको बढ़ावा देना साथी में जो हमारी studies हैं इस science and technology से related studies हैं उनको promote करना उनकी जो research है development है उनको भी promote करना साथी में जो भी other universities है other states की universities है और जो भी other universities है उनके जो research and development sections है research and development departments है उनके साथ एक linkage establish करना और अंत में अगर किसी को भी कोई technological successful होने के लिए कोई भी consultancy चाहिए तो वो consultancy service भी provide करना ये काम है हिमाचर प्रदेश council for science technology and environment जिसे हिमकोष्ट भी कहते है next is भानुपली बिलासपुर लेह रेल लाइन तो चीन से बढ़ते हुए तनाब के बीच में जो भानुपली बिलासपुर लेह रेल लाइन है उसका निर्मान कारिया अब शुरू कर दिया गया है उसे प्रगती परदान की गई है अगर बात करें इस रेल्वे लाइन की इस रेल्वे ट्रैक की तो यह एक all weather रेल्वे ट्रैक होगा जो की एक broad gauge रेल्वे ट्रैक होगा जिसकी चोड़ाई 5.6 इंच होगी और इसका जो प्लैन है वो पंजाब के भानुपरली से बाया विलासपूर हिमाचल परदेश के विलासपूर से होके इसे लदाख यूनिन टरेटरी के लेह तक बनाय जाएगा अगर मैप में देखें आप देख सकते हैं यह है हमारा हिमाचल परदेश और यहां है हमारा पंजाब तो यह है पंजाब का भानुपरली और भानुपरली से होके बिलासपूर से बाया मंडी मंडी से कुलू कुलू से मनाली और लाहल स्पिती से होके इसे लदाख यूनिन टरेटरी की लेह तक इस रेलवे ट्रेक को बनाया जाएगा अगर बात की जाए इसके टोटल एक्सपेक्टिल लेंथ की तो लगबग 498 किलोमेटर लंबा ये रेलवे ट्रेक होगा और अगर इस रेलवे ट्रेक का निर्मान कर दिया जाता है और जो भी इस पे रेलवे स्टेशन बनेंगे तो लेह में जो रेलवे स्टेशन वो वर्ड का सबसे highest railway station है अगर बात कीज़े highest railway station की जो highest railway station अगर ये बना तो कहां बनेगा तो लेह के तांगलांग ला पे ये railway station बनेगा आप देख सकते हैं ये है लेह का तांगलांग ला और जिसकी expected जो height है वो लवग 17,582 feet है ये अबब sea level है और ये तांगुला railway station जो चाइना में है किंग गाई चाइना में है तांगुला railway station उससे भी height पे ये बनेगा और जो चाइना वाला railway station है क्योंग गाई railway station है वो उसकी height है 16,686 feet और जो भानुपली लेह rail line mark पे जो highest railway station बनेगा उसकी height होगी 17,582 feet height अगर बात की जाए इसके linkages की अगर इस railway track का निर्मान हुआ तो इस railway track का जो link है वो या फिर कांगडा railway track के साथ इसको link किया जाएगा या फिर काल का railway track के साथ इसको link किया जाएगा अगर हम map में देखें आप देख सकते हैं ये है भानुपली पंजाब में और ये है बिलासपूर और यहाँ है काल का railway line जो बद्दी तक extended है जब इसका निर्मान होगा तो इसके जो linkages है वो बद्दी से बिलासपूर तक एक link बनाए जाएगा और ये है हमारी पठान कोर्ट कांगडा railway line और इसका दूसरा link के जो है वो मंडी तक बनाया जाएगा नेक्स्ट इस शिपकिला पास शिपकिला दर्रा तो शिपकिला में कारोबार के लिए इस बार नहीं होगी लोगों की आवजाही जो व्यापारी है उनकी कोई आवजाही नहीं होगी चीन से बढ़ते हुए तनाव को देखते हुए ये निर्ने लिया गया है कि इस बार जो भी हम व्यापार करते थे तिबद के साथ अब उसे व्यापार को नहीं किया जाएगा और हर वरश एक जून से शिपकि दर्रे पर ये व्यापारिक आगवन शुरू होता था और शिपकी दर्रा, सिक्किम के नातुला दर्रा और उतराखंड के लिपूलेक दर्रा की तरह ये भी काफी महत्वपूर्ण व्यापारिक किंदर है जो तिबद के साथ व्यापार है हमारा उसके लिए काफी महत्वपूर्ण व्यापारिक किंदर है अगर हम मैप में देखें आ काफी महत्तपूर्ण है तिब्बत के साथ व्यापार के लिए और अगर बात की जाए इन दर्रों की तो इन तीनों ही दर्रों पर भारतिय व्यापारी अपना सामान तिब्बत व्यापारियों को बेज़ते थे और तिब्बत के जो व्यापारी है वो अपना सामान भारतिय व्यापारियों को बेज़ते थे अगर बात की जाए शिपकी लापास की शिपकी लादर्रा की तो शिपकी लापास के नौर जीले को तिब्बत से जोड़ता है और ये लगवग 15,490 फुट की उन्चाई पस्तित है फ्रॉम सी लेबल और इस पास के नजदीक ही सतलूज नदी तिब्बत से भारत में प्रवेश करती है वहीं बात की जाए सतलूज नदी को तिब्बत में लांकीन जांगबो के नाम से जाना जाता है और भारत का राश्ट्री राजमार्ग 5 शिपकी ला तक जाता है अगर हम मैप में देखें, आप देख सकते हैं, यह है हमारा किनौर डिस्टिक, यहाँ है हमारा शिपकी पास और यह है सतलुज नदी, सतलुज नदी भारत में शिपकी पास के नजदी प्रवेश करती है, किनौर में प्रवेश करती है, और तिब्बत में इसे लांकीन जांग बोके नाम से जाना जाता है और शिपकी पास के नजदी के गाउं है खाब में स्पीती नदी सत्रल नदी के मिया के मिलती है और आगे ये भारत में प्रवेश करती है और अगे बढ़ती है अगर बात की जाए लाशब्द की तो हमने काफी बात देखा है कि लाशब्द का उपयोग किया जाता है तो लाशब्द तीवती भाषा में दर्रे को कहते हैं तो हम इसे शिपकी दर्रा भी कह सकते हैं या भी शिपकी ला भी कह सकते हैं तो ये थी हमारे आज की discussion revise करते हैं हमने आज क्या क्या discuss किया सबसे प्याने हमने discuss किया Himcoast ने जो awards थी उनकी घोशना की है जो उनकी online photography पर तेवगी था थी उसके लिए जो change किये गए है जो उनका प्रतमस्तान आया है उनका awards की घोशना की गई है नमबर सेकेंड पर हमने discuss किया भानुपली, बिलासपुल, लेह, रेलाइन के बारे में और एंड में हमने discuss किया शिपकिला, पास के बारे में तो अब हम कुछ question practice करेंगे जो कि इस discussion पर based होंगे तो start करते हैं हमारी question practice First question is In which year हिमाचल प्रदेश Council for Science, Technology and Environment वर्ष की गई, तो ये हैं हमारी चार options और आपके पास 5 सेकेंड इसको attempt करने के लिए attempt कीजिए, आपका time शुरू होता है अब आईए देखते हैं इसका correct answer, इसका correct answer है option day 1986 3 जनवरी 1986 को हिमाचल प्रदेश Council for Science, Technology Technology Environment जिसे हिमाचल प्रदेश, विज्ञान, प्रदयोगे की और पर्यावर्ण परिशद हिमकोष्ट कैसे हैं उसकी स्थापना की गई थी Next question is Where is the highest railway station in the world? विश्यो का सबसे उंचा railway station कहा स्थित है? तो ये हैं हमारी चार options और आपके पास 5 सेकेंड इनको अटेम्ट करने के लिए अटेम्ट कीजिए आपका टाइम शुरू होता है अब आईए देखते हैं इसका correct answer इसका correct answer है option D, China तो चाइना के king high region में टांगूला railway station है वो वर्ल्ड का सबसे highest railway station है next question is सतलुज river enters in which district of हिमाचर प्रदेश from तिबबत सतलुज नदी तिबबत से हिमाचर प्रदेश के कौन से जिले में प्रवेश करती है तो ये हैं हमारी चार options और आपके पास 5 सेकेंड इस question को attempt करने के लिए attempt कीजिए आपका time शुरू होता है अब आईए देखते हैं इसका correct answer इसका correct answer है option D किनौर सतलुज नदी भारत में और हिमाचर प्रदेश में शिपकिला पास के पास किनौर district में तिबबत से प्रवेश करती है तो ये थी हमारी आज की discussion thanks for watching video do like share and subscribe my channel